Namskar dosto main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों यदि आप भी Telegram का यूज़ करते हैं और आपका Telegram पर कोई ग्रुप या फिर चैनल है और दोस्तों आप चाहते हैं कि जब भी आप अपने उस telegram ग्रुप या फिर चैनल में अपना कोई फ़ोटो अपलोड करें या फिर दोस्तों आप Telegram पर किसी के भी पास अपना कोई फ़ोटो अपलोड करें तो दोस्तों उस फ़ोटो में आपके telegram ग्रुप या फिर चैनल के नाम का watermark आ जाना चाहिए। लेकिन दोस्तों आप नहीं जानते हैं कि हम किस तरह से ऐसा कर सकते हैं, तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस Video के अंत तक, क्योंकि आज की इस Video में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप किस तरह से Telegram पर अपने किसी भी फ़ोटो में अपने telegram ग्रुप या फिर चैनल के नाम का watermark कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों हम किस तरह से ऐसा कर सकते हैं यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई Video अपलोड हो तो उस Video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए जानते हैं कि हम अपने Telegram पर किस तरह से अपने किसी भी फोटो में अपने telegram ग्रुप या फिर चैनल के नाम का watermark कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि हम Telegram पर अपने किसी भी फ़ोटो में अपने telegram ग्रुप या फिर चैनल के watermark को कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको दोस्तों आ जाना है अपने Telegram पर। दोस्तों Telegram पर आने के बाद आपको क्या करना है, आपको दोस्तों ऊपर ये देखिए सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आपको दोस्तों इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है watermark वोट। दोस्तों जैसे ही आप watermark वोट डालकर यहाँ पर सर्च करेंगे तो ये देखिए दोस्तों आपको नीचे कुछ वोट मिलेंगे। ये देखिए आपको कुछ वोट यहाँ पर मिल जाएंगे, जिसमें दोस्तों आपको क्या करना है, जिसमें दोस्तों आपको ऊपर ये देखिए यहाँ पर दूसरे नंबर पर एक वोट दिखाई देगा, आपको दोस्तों इस बॉट पर क्लिक कर देना है, यानी इस बॉट को आपको ओपन कर लेना है। दोस्तों यदि ये बॉट आपको सर्च करने से नहीं मिलता है, यहाँ पर नहीं मिलता है, तो दोस्तों Video के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप लिंक पर क्लिक करके इस बॉट पर डायरेक्ट आ सकते हैं। तो दोस्तों इस बॉट पर आने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको दोस्तों ये देखिए नीचे स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको दोस्तों स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए नीचे लैंग्वेज खुलकर आ जाएंगी। अब दोस्तों आपको क्या करना है, अब यहाँ पर अपने अनुसार आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे दोस्तों मैं यहाँ पर इंग्लिश को सेलेक्ट करता हूँ, तो दोस्तों आपको भी इसी तरह से एक लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। दोस्तों आप भी जैसे ही एक लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो ये देखिए दोस्तों नीचे खुलकर आ जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ आएगा, यानी स्टेप फर्स्ट यहाँ पर आ जाएगा we set watermark from पिक्चर और टेक्स्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर दो दो ऑप्शन आपको मिलेंगे पिक्चर और टेक्स्ट का। तो आपको क्या करना है, आपको पहले वाले पिक्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों पिक्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ आएगा send the watermark as a transparent PNG और JPEG as a file not as photo. यानी दोस्तों यहाँ पर आपको अपना वह फोटो सेंड करना है जिसका आप watermark बनाना चाहते हैं, यानी अपने फ़ोटो में जो watermark आप लगाना चाहते हैं यहाँ पर आपको उसे सेंड कर देना है। लेकिन दोस्तों उसे आपको डायरेक्टली फ़ोटो के रूप में सेंड नहीं करना है, आपको उसकी एक फ़ाइल बना करके यहाँ पर सेंड करना है। दोस्तों फाइल बनाने के लिए क्या करना है, फाइल बनाने के लिए आपको नीचे ये देखिए अटैच के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अटैच के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डायरेक्टली इस फोटो को सेलेक्ट नहीं करना है। आपको क्या करना है, आपको नीचे फाइल का ऑप्शन मिलेगा, आपको दोस्तों इस फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने उस फोटो को या फिर उस watermark को या फिर उस स्टिकर को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसका आप watermark बनाना चाहते हैं Telegram पर। या फिर दोस्तों यदि आपने वह अपने किसी फोल्डर में डाला हुआ है तो आप फोल्डर को सेलेक्ट करके उसको अपने उस watermark को सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक करके। तो दोस्तों मैं यहाँ पर गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने उस फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, उस स्टिकर को यहाँ पर सेलेक्ट कर, कर लेता हूँ जिसका मैं watermark बनाना चाहता हूँ। तो दोस्तों आपको भी इसी तरह से सेलेक्ट करके उसे सेंड कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप अपने उस फोटो या फिर स्टिकर को सेंड करेंगे जिसका आप watermark बनाना चाहते हैं, तो ये देखिए दोस्तों नीचे कुछ नंबर आ जाएंगे, यानी ऑफसिटी यहाँ पर आ जाएगी। आप यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी एक नंबर को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों इन नंबरों का मतलब है यदि आप अपने watermark को अपने फ़ोटो में डार्क दिखाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको पहले वाले नंबर को सेलेक्ट करना है और आप उससे कम डार्क को दिखाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको दूसरे वाले को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको रेशो सेलेक्ट कर लेना है। रेशो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों कुछ चिन्ह आपके सामने आ जाएंगे। इन चिन्ह का मतलब है आप अपने फ़ोटो में अपने watermark को किस साइड में दिखाना चाहते हैं। यदि दोस्तों आप ऊपर लेफ्ट हैंड में कोने में दिखाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले चिन्ह को सेलेक्ट करना है। दूसरा चिन्ह है दोस्तों, यदि आप अपने फोटो में अपने watermark को ऊपर कोने में दिखाना चाहते हैं बिल्कुल बीच में, तो दोस्तों आपको दूसरे वाले को सेलेक्ट करना है। राइट हैंड में कोने में दिखाना चाहते हैं तो तीसरे वाले को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों इन चिन्ह को आप अपने अपने अनुसार सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मैं अपने watermark को अपने फ़ोटो में सबसे नीचे राइट हैंड में कोने में दिखाना चाहता हूं तो मैं सबसे नीचे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूं।
सेलेक्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, आप दोस्तों यहाँ पर चेंज के ऑप्शन पर क्लिक करके इन चीज़ों को चेंज भी कर सकते हैं यदि आप चेंज करना चाहते हैं तो, और चेंज नहीं करना चाहते हैं तो अब आपको क्या करना है, आपको दोस्तों अपना वह फ़ोटो यहाँ पर सेंड करना है जिस फ़ोटो में आप अपने इस watermark को लगाना चाहते हैं। जैसे दोस्तों मैं अपने एक फ़ोटो को यहाँ पर सेंड कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने फ़ोटो को यहाँ पर सेंड करेंगे तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ये फ़ोटो अपलोड होने के बाद नीचे एक फ़ोटो आएगा। इस फोटो को आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे और ये देखिए दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर डाउनलोड करता हूँ और इसे ओपन करता हूँ तो ये देखिए दोस्तों नीचे मेरे इस फोटो में मेरा watermark आ चुका है। तो दोस्तों इसी तरह से आपके फ़ोटो में भी watermark आ जाएगा। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे कि आप इसमें सिर्फ और सिर्फ तीन फोटो में watermark लगा सकते हैं एक दिन में। यानी दोस्तों आप तीन फोटो पर ही अपने watermark को लगा सकते हैं इस बॉट द्वारा एक दिन में। यदि आप एक दिन में चार फोटो में watermark लगाना चाहते हैं तो दोस्तों आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों आपको इस बॉट को खरीदना पड़ेगा। फ्री में आप सिर्फ और सिर्फ तीन फोटो पर ही watermark लगा सकते हैं एक दिन में। तो दोस्तों यदि आप भी अपने किसी फ़ोटो में watermark लगाना चाहते हैं Telegram पर तो दोस्तों आप इस तरह से लगा सकते हैं। तो दोस्तों यह Video यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह Video पसंद आई होगी। दोस्तों Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह Video कैसी लगी। और दोस्तों यदि आपको कोई क्वेश्चन मुझसे पूछना हो या फिर दोस्तों आपको इसमें कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं। Instagram का यूज़र नेम आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।